Hello everyone, today's our topic is addition and subtraction together. Addition and subtraction together means क्या होगा? Addition और subtraction एक साथ चलेंगे. जैसे for example की यह हमें question दिया है. Sole 2437 plus 5168 minus 4294. इसमें plus का sign भी है और minus का sign भी है. इत मिन्स क्या है हमको? Addition and subtraction एक साथ करनी. एक साथ मिन्स कैसे? Step by step. First add the number. सबसे पहले हम number add करेंगे. जैसे 2437 और 5168. इन दोनों को हम पहले add करेंगे. इनको column में arrange करेंगे. Once, 10, 100 and 1000. तो जब किसी digit के आगे कुछ नहीं है तो plus है. इसका means हम आगे और भी देखेंगे. 8 plus 7. First add करेंगे हम तो. 8 plus 7. How many numbers? 15. Plus 1 carry. 6, 7, 8, 9. Plus 1, 10. 1 carry. 4 plus 1, 5. Plus 1, 6. 5, and 5 plus 2, 7. तो 7,605. यह हमारा answer आगया. अब क्या है? कि यह जो digit है. हमने इन दोनों digit को add किया. तो हमारा answer क्या है? 7,605. उसमें से हमको क्या less करना है? minus 4,294. तो हम यहां first write करेंगे. 7,605. अब हम इसको less करेंगे. 5 में से 4 less करने पर. 1. 9 minus from 0. 9 cannot be subtracted from 0. So, we borrow 1 from 100 columns. तो 0 write किये हमने. और 1 जो ही यहां से borrow लिया. 100 की digit से. तो यहां 10 हो गया. 10 में से 9 easily less हो पाते हैं. 9 and 1, 10. ओके? तो जब हमने 10 के digit को दे दिया. तो यहां 100 वाले digit की column में क्या रहे गए? 5. 5 में से 2 less करने पर 3. अब 7 में से 4 less करना है. 4 minus from 7. तो 3. तो 3311 is our answer. Then next. अब इसको solve करेंगे हम. 3428 minus 5194 plus 6728. तो सबसे first plus करेंगे हम. step first में क्या आएगा? First add the number. Number को 8 करना है. तो plus वाला एक तो हमारे पास यह digit है और एक यह digit है. जब किसी भी digit के आगे कुछ नहीं है. किसी का sign नहीं है. तो वहाँ plus का sign होगा. क्योंकि 5194 के आगे किसका है? माइनस का sign है. तो हम पहले plus वाली digit को add करेंगे. तो thousand. पहले number of house में write कर देंगे. तो thousand, hundred, tens and once. तो 3,000, 428, and 6,728. फिर्स्ट हम 8 करेंगे. तो 8 का sign लगाएंगे. 8 प्लस 8, 16. 16 का 6. और 10 की digit वाला, जो हो 10 की digit में चला जाएगा. के रिया जाएगा. 2, 2, 4, plus 1, 5. and 7 प्लस 4, 11. 1 and 1000 वाला, 1000 की digit में चला जाएगा. 6, 7, 8, 9, and 10. तो हम क्या करेंगे अब इसमें से? इस digit को less करेंगे. 1000, hundred, tens and once. तो यह आगया answer. जब हमने first add किया first step में, तो 10,156. अब हमको क्या जब दोनों ही digit प्लस कर ली? अब हमको माइनस करना है. तो क्या करेंगे? माइनस का sign है. तो 5,194. इसको हम सब्ट्रेक करेंगे. 6 में से 2 less, sorry 4 less करने पर 2. अब 5 में से 9 नहीं होंगे less. तो क्या होगा? 15, 1. यहां से बोरो लेंगे. इसके पास already 1 ही है. यह इसको 1 दे देता है. तो इसके 100 प्लस पर क्या जाएगा? 0 ही रहेगा. जब 0 रहेगा तो यह हम आगे देखते हैं, जब 6 करेंगे. 15 में से 9 less करने पर 9 क्या आगे? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6. अब जब 0 है, तो हमने 1000 की डिजिट से बोरो किया. 10 हो गए, 10 में से 1 less करने पर 9. अब जब यहां 10 थे, तो 100 की डिजिट में देने पर यहां क्या हो गए? 9. तो 9 में से 5 less करने पर 4. तो अब रांसर इस 4,962. 1 और 6 करते हैं, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा. अब यह दोनों डिजिट 8 होगी, प्लस का साइन है, तो इन दोनों डिजिट को 8 करेंगे हम पहले. 1000, 1, 10, 100 and 1000 है. तो 1000, 100, 10 and 1s. फर्स्ट एड 4,216 and 2476 plus का साइन and 6 plus 6, 12, 2, 1, 10 वाला 10 की डिजिट में चला जाएगा. 7, 8, 9, 4 और 2, 6, 4 प्लस 2, 6, तो 6692. जब हमने इन दोनों डिजिट को 8 किया, तो यह आंसर आए. और अब हमको क्या करना है, step 2 में माइनस करना है. तो 1000, 100, 10s and 1s. तो 6692 and 5634. तो 4 less नहीं होगा 2 में से. तो 1 बोरो करेंगे 10 की डिजिट से. तो 12 हो जाएंगे and 4 less करने पर 4 के आगे से काउंट करो. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 8 and 1 बोरो कर दिया. जब 10s की डिजिट को तो 10s की डिजिट में 8 रह गए. 8 में से 3 less जब हम करते हैं तो 5 remaining रहेंगे and जब 6 में से 6 less करने पर 0 and 6 में से 5 less करने पर 1. तो 1058 is our answer. तो यह इसमें आपको confused नहीं होना है कि इन प्रिवेस क्लास में जो हमने solve किये थे कि क्या addition की true तो हमने answer check किया था. कि हमारा answer correct है या नहीं addition करके हमने उसको check किया. लेकिन अब आपके साथ addition and subtraction दोनों एक साथ चल रहे हैं. तो यह अलग से question है कि दोनों को एक साथ करना है न किये answer check करने के लिए. तो अब next लेखते हैं.